नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका neha Educator चैनल में। तो RPSC में पूछे गए राजस्थान जीके के प्रश्नों की जो ये सीरीज चल रही है, तो आज का जो पेपर है सेकंड ग्रेड टीचर की जो एग्ज़ाम हुई थी 2013 में, तो जीके का ये पेपर है। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर है राजस्थान की स्थिति और यहाँ पर कुल भौगोलिक क्षेत्र वर्ग किलोमीटर में, तो चार ऑप्शन में है, तो उनमें से कौन सा सही है राजस्थान को लेकर के, तो उस पर आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो स्थिति की बात करें तो तेईस तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तर से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर तक, तो ये आपका अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार यहाँ पर पूछा गया है। देशांतरीय है तो उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट, और जो भौगोलिक क्षेत्रफल यहाँ पर दिया गया है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस पॉइंट सात चार, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अगला प्रश्न है, हजार मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह में गुजरती है सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। अगला प्रश्न आपका डिलीट हो चुका है। ये आपका राजस्थान में प्रथम योजना काल से अब तक फसलों के प्रतिरूप में क्या परिवर्तन हुए हैं, आंकड़ों में पूर्णांक में जो घटित हुए हैं उसके अकॉर्डिंग बताना है। स्टेटमेंट यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, उसमें कौन कौन से सही है, तो इनमें से देख सकते हैं। तो इसमें जो स्टेटमेंट दिए गए हैं उनमें एक तो दूसरा सही है, दालों का क्षेत्रफल 21 से घटकर 18% रह गया था, ये आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में भी पूछा गया है। दूसरा एक जो आपका इसमें दिया गया है, तिलहनों का क्षेत्रफल 6% से बढ़कर 21% हो गया, तो यहाँ पर जिसका राइट आंसर हो जाएगा 2 और 3 यहाँ पर सही है, तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के क्षेत्र दिए गए हैं और गाय की नस्लें दी गई है। ये सेम क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार रिपीट यहाँ पर हो रहा है जितने भी हम RPSC के पेपर यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं, तो ये इंग्लिश में भी देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर कौन-कौन से सुमेलित है वो आप देख सकते हैं। तो ये उस तरह ही सभी जो है इसमें सुमेलित है, जैसे उत्तरी पश्चिमी राजस्थान राठी, दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान कांकरेज, पश्चिमी राजस्थान थारपारकर, दक्षिणी पूर्व मध्यवर्ती राजस्थान, तो इसमें गिर गाय, तो यहाँ पर चारों ही सुमेलित है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा जिसमें सभी सुमेलित दिए गए हैं, सेकंड ऑप्शन।
अगर आप RPSC RAS 2021 की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर RAS 2021 फाउंडेशन कोर्स जो है शुरू हो रहा है 16 सितंबर से, और तो आप प्रिपेयर कर सकते हैं RAS 2021 के लिए। तो RAS के जो टॉप एडुकेटर्स हैं राजस्थान के, तो ये आपको जो है मिलेगा ये कोर्स Unacademy प्लेटफॉर्म पर। ये जो शुरू हो रहा है 16 सितंबर से, तो इसको ज्वाइन करने के लिए लिंक और बाकी इस कोर्स के बारे में अधिक जानकारी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया जाएगा, तो वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। तो इस कोर्स के ज़रिए आप अपनी तैयारी जो है बेहतरीन कर सकते हैं। और ये आपका जो RAS 2021 फाउंडेशन कोर्स रहेगा, इसके बारे में जानकारी आप लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो ये 16 सितंबर से शुरू हो रहा है, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, औद्योगिक संभावनाओं के आधार पर राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिले ए श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो औद्योगिक संभावनाओं के तो उदयपुर, अलवर, कोटा और भीलवाड़ा, सेकंड ऑप्शन। अगला प्रश्न है, राजस्थान में निर्धनता उन्मूलन की आरंभ की गई नवीनतम योजना है। तो पश्चिमी राजस्थान में निर्धनता निवारण प्रोजेक्ट। अगला प्रश्न है, विकास क्षेत्र है और बारहवीं पंचवर्षीय योजना में कुल बजट आवंटन का प्रतिशत यहाँ पर दिया गया है। तो इस प्रश्न को भी हम सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर कृषि एवं सहायक क्रियाओं के लिए जो है 6.41 आवंटन का प्रतिशत है। दूसरा है ग्रामीण विकास के लिए 9.1 का है। ऊर्जा के लिए जो है वो 34.53 और फिर है 37.43। तो यहाँ पर मिलान किए गए हैं। इसमें जो है ये चेंज होगा। तो इसमें जो दिया गया था सामाजिक एवं सामुदायिक सेवाओं के लिए चौंतीस पॉइंट पाँच तीन और ये दिया गया है ऊर्जा के लिए जो है सैंतीस पॉइंट चार तीन। बाकी जो है आपके सुमेलित हैं। ग्रामीण विकास के लिए नौ पॉइंट एक और इसके लिए कृषि एवं सहायक क्रियाओं के लिए छः पॉइंट चार। तो इसमें जो इसका कोड यहाँ पर मिलेगा वो आपका हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन।
राजस्थान में सीमेंट उत्पादन में प्रमुख जिले हैं बूंदी, चित्तौड़गढ़, कोटा, सिरोही और उदयपुर जो है राजस्थान में सीमेंट उत्पादन के प्रमुख जिले हैं। जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा विकसित की गई मौलिक पारंपरिक वर्षा जल संचयन पद्धति का नाम है खड़ीन। निम्नांकित में से कौन सा कथन जो है सही है? तो आहड़ आहड़वासियों का जो महत्वपूर्ण व्यवसाय है वह अयस्क तांबे का तांबे को गलाना और ताम्र वस्तुएं बनाना था और आहड़ जो है आपकी ताम्रयुगीन सभ्यता ही है। निम्नांकित में से किस इतिहास वेता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा है? दशरथ शर्मा ने। राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी थी मंडोर, जोधपुर। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चंदेल शासक था परमार्दी देव। अलाउद्दीन खिलजी की निम्नांकित विजयों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले जो किया गया था आक्रमण 1801 में रणथंभौर में हमीर चौहान के साथ जो हुआ था। अब इसको कालक्रमानुसार इसको व्यवस्थित करना है आपको, तो इनमें से कौन सा कोड जो होगा, तो यहाँ पर वर्ष मैंने लिख दिए हैं। तो चित्तौड़ 1803, सिवाना 1308, जालोर 1311। अब आप इनको काल क्रमानुसार जो है बता सकते हैं। तो सबसे पहले रणथंभौर, फिर आपका चित्तौड़, फिर डी ऑप्शन में सिवाना 1308, फिर बी ऑप्शन। तो यहाँ पर जो कौन सा सही बनेगा, पहला option A C D B. पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने जोधपुर किसको सुपुर्द किया? बीकानेर के राय सिंह को। राणा राज सिंह मेवाड़ समकालीन था। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है डिलीट हो चुका है।
तो जो इनका शासनकाल रहा था सोलह सौ बावन से अस्सी तक रहा था, सोलह सौ अस्सी तक। तो और ये जिनके समकालीन थे, तो यहाँ पर ऑप्शन दोनों थे, तो शाहजहाँ और औरंगजेब, तो इसलिए डिलीट हो गया था। और ये समकालीन दो के थे, औरंगजेब और शाहजहाँ। अगला प्रश्न है, कतिपय राजपूत शासकों की सूची नीचे दी जा रही है, तो इनमें से कौन कौन से होंगे? तो मान सिंह और राय सिंह। सा, साधु सीताराम दास किस कृषक आंदोलन से संबंधित थे? बिजोलिया। अगला प्रश्न है, प्रजामंडल राज्य और उनके निर्माण का वर्ष, तो यहाँ पर दिए गए हैं। तो डूंगरपुर की जो स्थापना हुई थी प्रजामंडल की 1944 में, जयपुर की 1931 में, और फिर जो बीकानेर है 1936 में, अलवर की 1938 में। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा सेकंड ऑप्शन। अगला प्रश्न है, अजमेर का राजस्थान में विलय हुआ था, तो सातवें चरण में 1956 में। कितने सोपानों में सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ? दो में। राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला थी अंजना देवी चौधरी। निम्न से कौन सा कथन नारायण देवी वर्मा के बारे में गलत है? तो ये लोकसभा के सदस्य रही, ये गलत है। बाकी उन्नीस सौ सत्तर से छिहत्तर तक राज्यसभा के सदस्य रही है। भीलवाड़ा में महिला आश्रम की स्थापना की उन्नीस सौ चवालीस में और 1942 के आंदोलन में भाग लेने के लिए जेल जाना पड़ा इन्हें। अगला प्रश्न है, अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन किस सूफी सिलसिला से संबंधित थे? तो ये चिश्ती। तो आज के इस पेपर में हमने लगभग 25 प्रश्न ये डिस्कस किए हैं। तो इनमें आपका जो भी स्कोर रहा हो वो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इससे पहले जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में पूछे गए जो प्रश्नों की सीरीज है वो आप देख सकते हैं। आई बटन पर लिंक आपको मिल जाएगा। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। और 16 सितंबर से जो RAS 2021 foundation course Unacademy platform पर शुरू हो रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। So thank you.